हाल ही में एक तस्वीर वायरल हुई जिसमें एक पिता अपने नवजात बच्चे को सीने से लगाकर दूध पिला रहा है। इस व्यक्ति का नाम मैक्सिमिलन यूर बताया गया है और इसने खुद अपने फेसबुक पेज पर नवजात बच्ची को दूध पिलाते हुए तस्वीर साझा की है। मैक्सिमिलन ने अपने फोटो के साथ लिखा कि वे केवल पिता ही नहीं बने बल्कि वह अपनी बेटी को ब्रेस्ट फीड कराने के बाद ऐसा करने वाले पहले शख्स भी बन गए हैं। उनकी सोशल मीडिया पर वायरल हुई तस्वीर पर ज्यादातर तारीफ भरे कमेंट आ रहे हैं, हालाँकि कुछ लोग मैक्सिमिलन की आलोचना भी कर रहे हैं। बहरहाल जहां तक मैक्सिमिलन का सवाल है, वे इन सबसे बेपरवाह होकर अपनी बेटी की देखभाल करके बेहद खुश हैं। वहीं उनकी बेटी रोशल दुनिया की पहली ऐसी बच्ची बन चुकी है जो तकनीकी रूप से पिता का दूध पीकर पल रही है। सीएनएन के अनुसार मैक्सिमिलन की पत्नी अप्रैल यू ने बताया कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वे कभी बच्चे को जन्म दे सकेंगी, क्योंकि उन्हें पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम था। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें हार्मोन के असंतुलन से मासिक धर्म में अनियमितता आ जाती है और उसके कारण गर्भ धारण करना मुश्किल हो जाता है। संभवतः इसी वजह से अप्रैल को डिलीवरी के दौरान काफी समस्या हो गई थी और उन्हें आईसीयू में भर्ती होना पड़ा, जिसकी वजह से वे अपनी बेटी को तुरंत ब्रेस्ट फीड नहीं करा सकती थीं। इस तरह उनके पति को बेबी फीडिंग की जिम्मेदारी उठानी पड़ी। इस अवसर पर उनकी डाली गई तस्वीर अब तक तीस हजार से ज्यादा बार शेयर हो चुकी है।